जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India. आज बात छपाक फिल्म पर राजस्थान में हो रही राजनीति की। अभिनेत्री दीपिका पादुकोण की फिल्म छपाक का सोशल मीडिया पर जमकर विरोध हो रहा है।
Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
लोग सोशल मीडिया पर फिल्म को बायकॉट करने संबंधी पोस्ट कर रहे हैं, लेकिन इसी बीच राजस्थान कांग्रेस के प्रदेश सचिव जसवंत गुर्जर ने अपनी ही सरकार से फिल्म को टैक्स फ्री करने की मांग की है। उन्होंने मांग की है कि इस फिल्म को राजस्थान में टैक्स फ्री किया जाए। गुर्जर ने कहा कि फिल्म एक ऐसी नारी की कहानी से प्रेरित है जो एसिड अटैक होने के बाद खुद को फिर से खड़ा करती है। यह फिल्म पीड़ित महिलाओं को साहस से जीने की प्रेरणा देती है, साथ ही समाज की एक नई राह दिखाने का काम भी करती है। ऐसे में गुर्जर ने पत्र लिखकर इस फिल्म को राजस्थान में टैक्स फ्री करने की मांग की है। वहीं राजस्थान कांग्रेस भी इस फिल्म के समर्थन में खड़ी हो गई है। यहां तक कि उप मुख्यमंत्री पायलट ने तो यह तक कह दिया है कि वह ये फिल्म जरूर देखने जाएंगे। और अब इसे लेकर राजस्थान कांग्रेस के सचिव जसवंत गुर्जर ने अपनी ही पार्टी को की सरकार को चिट्ठी लिखकर मांग की है। लेकिन इन सबके बीच अब भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया की भी प्रतिक्रिया सामने आ गई है। कांग्रेस जहां फिल्म छपाक को टैक्स फ्री करने की मांग कर रही है, तो वहीं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया का कहना है कि कोई भी अभिनेत्री देश का भविष्य तय नहीं करती। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने कहा कि जेएनयू से जुड़े जिस मूवमेंट में कश्मीर फ्री के नारे लगे और देशद्रोही तत्व भी शामिल हुए, उस मूवमेंट का समर्थन करने वाले निंदनीय हैं, फिर चाहे वह अभिनेत्री दीपिका पादुकोण ही क्यों ना हो। पूनिया ने कहा कि जेएनयू देश का प्रतिष्ठित संस्थान है और पिछले कई सालों से वहां तमाम किस्म के विरोध होते रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।